आगे बढ़ेंगे आज हमें एक नया कौनसेप पढ़ना जिसका नाम है वाक वाक वेटेड एवरेज कॉस्ट अफ कापिटल वो भी पढ़ना है और हम उसके बाद में यह सारे वो भी कौनसेप पढ़ेंगे जो हमने देखना थे बैगराउंड चेंज गरना आगे बढ़ेंगे फड़ाक से देखते क्या-क्या लिखा है क्वेश्टन नमबर ट्वाइल पर जाएंगे कल आमने बैसिक डेवलप किया था अब बढ़ेंगे आगे क्वेश्टन नमबर बारा कौन सा पेज नमबर है भाई है कौन सा पेज नमबर है क्वेश्टन नमर 12 के लिए कौन से कोशे क्वेश्टन नमर बास आज हम लोग है कॉस्ट ऑफ पिक्यापितल के चार्ट अब लेक्चर नमर 2 पर ट्वेल 13, 39, 34, 18, 19, 28, 36, 48, and 49, ठीक, येस, क्लास का ताइम वही है विड़ा कोमल, ओके, कुछ दिखा पर, पेज नंबर, 12, 13, कुछ दिखा गई पर, बिला कौन से पेज, 13 का पर है, पेज नंबर दे दो मुझे, 84, ओके, पेज नंबर 84 पर आ जाई है, 84, ओके, ये वाला, तो दोस्तों, यहाँ पर लिखा है, इस क्वेश्चन को दिखते पेले, calculate the cost of capital of H Limited, who's a risk-free rate, यानि की RF कितना है, तो यह RF हो गया अपना 10%, everybody, and the firms, क्या लिखा है यहाँ पर, beta, जिसमें हम लोग लगा रहा है, उसका beta है 1.75, and the return on the market portfolio, यानि की इसका RM जो है, वो है 15% का, अगर मैं इसको formula में घुसेट दूँ, तो क्या हो जाएगा, तो this is the formula, right, RF plus beta bracket के अंदर, रम मैनस RF, RF कितना है, RF है 10%, तो यह 10% आ गया, beta 1.75 है, market से return रहा है 15, और risk-free का है 10%, यानि अगर हम लोग इसको देखते हैं, तो answer आगा 18.75, I think it's very easy question, right, but it is about यह question का नाम, यह कौन सा अप्रोच है वैसे, इसको आप realized बोलते हैं या C.A.P.M. बोलते हैं, this is called as what C.A.P.M. approach, okay, next question 39, 18, 19 मिज देख सकते हैं, 18, 19, okay, let's start guys, यह देखते हैं, question number 15 को पहले देख लो, page number 94, ओके, यहां से देखते हैं, calculate the cost of retained earning, आपको retained earning देना हैं, आपको k-a-r निकालना है, k-a-r, और k-a-r मतलब k-a होता है, k-a-r मतलब k-a होता है, तो इसका मतलब क्या होगा, कि आपको यह करना है कि आपको k-a-e निकालना है, अगर आप k निकालो तो kr तक तो पहुची जाएंगे, right everyone, है ना, तो यहाँ पर क्या निकालेंगे, cost of retained earning, d0 कितना है, 4.19, p0 कितना है, 50, growth कितना है, 5%, formula बोलो, जल्दी से, d1 upon p0 plus g, d1 कितना है, मालुम नहीं, d0 मालुम है, 4.19 को 5% को add करो, 4.19 plus 5%, कितना है का answer? 4.39, और p0 कितना है, 50, plus कितना करेंगे, 5%, तो answer कितना हैगा, बोलो, answer कितना हैगा, 13.79, this is the answer, तो add किया न, होई तो 4.39 हुआ, अलग सका, 4.19 है न, उसमें 5% add किया न, क्या होगे तुझे, तो अपने ख्यालों में, राइट, चलो, कोई बात, आगे, ख्यालों से बाहर आएंगे, आगे जाएंगे, दोस्तों, आगे बढ़ेंगे, ये वाला question करते हैं, अब आ रहा है पहला question on VAC, page number 95, are you ready now, come on everybody, the following details are provided by the GPS Limited, जिसमें इसब कुछ लिखा हुआ है, आपके सामने equity, preference, redeemable and convertible debenture, right guys, come on, देखते हैं, आपके सामने, the cost of equity, capital of the company, 16.30, income tax rate लिका है 30%, and you are required to calculate VAC, अब मैं आपको थोड़ा सा VAC के बारे में एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, VAC का मतलब ऐसे, VAC दो टाइप के होते हैं, एक होता है as per book value, एक होता है as per market value, right, एक होता है book value, एक होता है as per market value, वै कहने ही कि आपको weighted average करना है, average नहीं करना है, weight के साथ, इसलिए weight आपको निकालना पड़ते है, weighted average, तो book value में क्या होता है, ऐसे होता है, देखो, year, source, amount, weight, rate, VAC, इधर भी आता है, source, amount, weight, rate, VAC, समझा है, अरे बोलो, आप क्या होता है बता है, यह जो source होता है, source could be, equity, date, और क्या होगा, preference कुछ भी होता, इधर भी आता है, equity, date, preference, पर याद रखना जब market value की बात करते हैं, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर date लेता हूं, यहाँ पर preference लेता हूं, यहाँ पर equity, यहाँ पर मैं reserve भी लेता हूं, पर यहाँ पर मैं reserve नहीं ले सकता हूं, यहाँ प बात, book value में हमेशा जो amount होता है, वो हमेशा book value पर यहां पर जो amount आएगी, यह हमेशा market value के हिसाब से आती है, समझा है, यहां पर हमेशा amount, अब लाम में लिखा market value, तो market value लेके, सब्सक्राइब कोई share मैंने 10 रुपे मिलिया था, और आज 100 रुपे हो गया, तो यहां पर मैं ल लिखोंगा 10 रुपे, यहां पर लिखोंगा 100 रुपे, सब्सक्राइब, कुषक सवाल, दोस्तों वैसे ही date और preference का भी market value चेंज हो सकता, इस ते वह चीज़े यहां पर अलग आ सकती है, और यहां पर वो अलग आ सकती है, पर अगर मैं अब यह आपने समझ लिया, सुनो जर यहां पे अगर मैं रिजव के बारे में लिखता हूँ, आपने सवाल पुछना चाहिए यहां पे क्यों ने लेता हूँ, market value में reserve क्यों ने लेते, क्योंकि जब मैं market value लेता हूँ ना, जैसे for example यहां पे 10 लिया और यहां पे 100 लिया, इसका अर्थ क्या है मालो में, जब ये market value 100 रुपे जब लिख रहा होना तो market value ने इसकी reserves की amount को consider करते हुए ही उसका price बढ़ा है हुआ है मतलब ये reserve का impact अलड़ी equity के value में add-on हो चुका है यहाँ पर हमने केवल equity का actual value लिखा है और reserve का अलग से लिखा हुआ यहाँ पर जब आप market value, because market हमेशा company की reserves को देखती है उसकी market की value लगाता है इसका मतलब क्या हुआ, market value has already considered the amount of reserve अगर मैं equity का market value भी लिखूँगा और reserve भी अलग से लिखूँगा तो ये double valuation count हो जाएगा it will be duplication, because मैं reserve करते हैं समय भी वह सोच चुका हो, तो ऐसा मैं double नहीं कर सकता हूँ understood everyone, चलो फिर आप क्या बोलेंगे आदे बोलो भाई मैं आपको एक बात समझाता हूँ, जैसे कि जब भी हम लोग कभी भी कोई company का whack निकालते है क्योंकि company बहुत सारे sources से funds लेती है, तो company ये नहीं बोलेंगे, हमारा date इतने का है, हमारा equity इतने का preference इन general पूछेंगे कि सब का मिला के company को क्या cost गिरता है, weighted average cost कितनी है, ये in general हमने समझना चाहिए क्या बोला हम इनने, company अगर बहुत सारे sources से funds ले रही है तो आप ये नहीं बोल सकते, equity का मुझे इतना देना बड़ता है, date का मुझे इतना देता हूँ, अरे ये सब छपरी पर छोड़ो, आप एक बताता हूँ कि सब का मिला के, क्या हो रहा है, तो इसले हम लोग निकालते है, weighted average cost of capital, अब वो आ रहा ही है, समझा आपको, इधर द source, amount, source, amount, weight, rate, वैक, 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 ओके, source क्या है हमारे पास, equity तो equity, preference तो preference, date 15%, date 10%, यहाँ पर लिख जावने date, date, ओके, amount मैंने उपर से copy किया, देखो, 65, 65, 12, 12, 20, 28, अब बात करेंगे, वेट की, कैसे करेंगे, वेट, दोस्तो, total amount को add करें, हाँ, अब आगे बोलो क्या करेंगे, क्याल सिलो, क्याल सिलो भईया, बोलो भईया, क्या हो रहा है, बोलो, अभी क्या है, आपना टोटल क्या, 65, 12, 20, 8, पुरा किता है, 105, तो 65, 105, परसेंटेज में आ रहा है, 61.9%, बराबर है, उसके बाद में, 12,00, divided by 105, आंसे किता है, 11.42%, लाइक दिस आपको 100%, मिलेगा, फिर आप क्या करेंगे, इनका जो रेट है, वो रेट आपको ऊपर से कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, ये 12%, विलरे में 12%, तो 12 को मैंने 12 लिखा है, सुर ये 15 को आपने साढ़े-दस क्यों लिखा, बिकॉस वन माइन, वन ब्रेक, इंट्रेस ब्रेकेट में, वन मानेस टैक्स होता है, तो आप जब 15% दे रहे हो, तो आपका 30 टका टैक्स बज़ रहे, याने एक्चुल में आपका 15-30%, तो 15-30% कितना होगा, साढ़े-दस टक मेरा, साढ़े-दस रुपे में दे रहे हो, तो इसलिए यहाँ पे मैंने साड़े 10 लिखा है और 10 का साथ लिखूंगा हो गया जा लिख दिया मैंने आपके आपको सबको multiply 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 करेंगे हो गया multiply कर दो अपके तो 61.9 multiplied by 16.3 यह आगे आपका 10.8 टका फिर 12 टक्के को multiply करो 11.42 परसेंट से यह आता है आपका 1.3 ऐसे करते करते आपके चारों के आएंगे और चारों का total जगों आपको वैका जाएगा कोई सावाल को doubt पूछ सकते हैं आप मोझे एक कुछ नहीं कर सकते नहीं यह पे कुछ लिखाई नहीं है तो क्या करेंगे बस कुछ और दिया ही नहीं ना उसका RV वैलू दिया है रिडिमेवल वैलू दिया ही नहीं है तो कुछ कर नहीं सकता हूं मैं उसका लाइब भी दिया नहीं है है ना आगे बढ़ेंगे मैं हूँ question number अपना question number कुछ आ रहा है अपने questions देखो एक बार करेंगे जिसमें बुक वैले और मार्केट वले दोनों आ गए यह जुलाई 21 का question है मार्क्स दस्यस के इसका EPS से DPS से एक्सप्रेट ग्रोथ लिखा है यह सब लिखा है ओके कोई बात नहीं है चलो बोलके बता हूँ मुझे क्या लिख रहुत है यहां पर लिख रहा है requirement of additional finance कितना लिख रहा है कितना पैसे इनको 30 लाग चाहिए डेट इकुडी कितने में चाहिए चाहिए इनको 20 इकुडी कितना चाहिए 10 समझ गया ओक यहां पर इनके पास में assuming that there is no reserve ओके तो इनको देट से बीश्ट ही है और उसमें भी क्या चाहिए डेट का अलग लग रेट से एक्विटी का अलग रेट से बताओ हमरे पास में कितना पैसा आएगा देट से 20 लेक्स एकुड़ी कितना आगा 10 लाक्स है ना तो चार कॉलंब बनेंगे पांच कॉलम सोर्स अमाउंट वेटा रेटा वेक्विटी अवेटा वेक्विटी नहीं आगे बढ़ेंगे अब एक देखना पड़ेगा हमें अगर मैं इसका वो निकालता हूँ क्या निकालना पड़ेगा मुझे के के कैसे निकालेंगे के के लिए डीवन कितना है यह उनका डीपे से छे एक्सपेटेड रोग किती छे टका यह डीवन कितना आगा 6.36 बराबर है वापस पीजिरो कितना है करेंट प्राइज एक सो बीस रुपया और प्लस ग्रोथ कितनी हो रही है 6 परसेंट कितना हो रहा टोटल अंसर को बोलो जल्दी 11.3 है यह दो कि यह पेलिवन पॉट्ट्री परसेंट आके रेट अपना बराबर है 11.3 अब हमारी प्रॉबलम कि है हमारे पाइज जो डेट ना वो डेट अलग अलग टाइप का है दिखो ऐसा डेट है हमारे पास वो बीस लाग में से हमने कुछ पैसा जो है ना पहले पांस से सबनाू ना कि से लेते हैं फिर दस लाग से उपर हम लोग आठ पर्षंट से लेते हैं जट ओके उसार फइन गाइज फिर अपक्या कर रही है बताओ या पर हम लोग लिखेंगे पाच लाग 10 टगा और अग्ले पाच लाग नो टका और पाज किस सब आठ टक इस तरो यह आप कैसे करेंगे पता हो इसको कैसे लिखेंगे आप एक तो काम करो इसको ऐसे से लिखे दो या मैंक ना इन का मतलब कितना होगा कि 9 घए 106 पॉंट कितना हो रहा है Apollo कि 6.3 हो रहा है और बागी कि क्या हो रहा है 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 तो इसक्राहिज को स्टाफ किपल कितना है घर है अगर अगर आपको देट का कौस्त बता हुआ तो कैसे बता हो गया बता हो अगर मुझे टीक निगाल तो वक्रता है तो मिला मुझे क्या रचैंट से बोल रहे हैं और बाद में पांच लाक किते से मिल रहे हैं 6.3 से और बाद के 5 लाग ने 10 लाग कितने से मिल रहे हैं 5.6 कितना हो रहा है है 35,000 हो रहा है क्या और कितना हो रहा है 5,000 को मल्टिप्लाइ करो कितने से 6.3 से ओके यह आ रहा है 315 सिंपल है भाई और यह आ रहा है मेरे पास में 56,000 रुप है बड़ाबर है अरे मुल्टिप्लाइ कर रहा हूं मैं कुछ नहीं कर रहा हूं इतना आप हो खर्चा लगा कितने के लिए 35,000, 31,500, then what 56,000 what is the total cost बड़ाबर है इतना पैस आपने कितने पे खर्च किया तो कितना परशंटेज हुआए करो जल्दी इतना टाइम ने अपने बड़ाइज 6.125 सही है इस ते मैंने क्या निकाला केड़े है 6.125 सही लिखा है 6.125 इधा देख लो 6.125 है क्या करूँगा मैं इसका इसका वेट निकाल लेए इसका वर्ल वन थर्ड है इसका वे टू थर्ड है इसका वेट टू थर्ड है multiply multiply हो गया 7.84 नहीं आगया answer over क्या हूँ आपने क्या किया बताओ आपने केड़ी का कॉस्स निकाला केड़ी का कॉस्स निकाला यहाँ पर रख दिया कोई बात नहीं आगे बढ़ेंगे अब यहां पे आपके पास में मैं क्वेश्टन लेके आ रहा हूं जो आपके पास में 27 एक बार इस क्वेश्टन को देखेंगे यह भी एक अच्छा क्वेश्टन है 27 नंबर का वह अपन देखेंगे बस एक पेश नंबर याद रखो बस कौन सा है यह पेश नंबर इसको हम लोग देखेंगे पर एक डिफिकल्ट नहीं यह थोड़ा सा एजी क्वेश्टन लेके आगे बढ़ेंगे 28 वाला क्वेश्टन हमें देखना है ओके बिफोर दे न्यू प्रपोजल और आफ्टर दे न्यू प्रपोजल यह क्वेश्टन तो हमें करना ही है अपने इतने सारे क्वेश्टन जो करेंगे लगबग ऐसा हो जागा कि हमें सारे क्वेश्टन की सारे कंसिप्ट की जान करें कुछ डाउंट है आपको पूछो मुझे तानिया का बोलड़ी, yes sir, CTI बोलड़ा, clear sir, कोई problem नहीं है, आगे, वंशिगा का बोलड़ी, yes sir, clear sir, okay, कोमल कह रही, sir, clear sir, yes sir, yes sir, yes sir, मेरा नाम है 7M, please, इसा कासा नाम है, बेदर है, सागर जह, yes sir, कोई problem नहीं है, चलो ठीक है, इसका मतलब मैं आगे बढ़ सकता हूँ, सिद्धू कह रहा है, sir, no doubt, आप आगे बढ़ते रहो, मीत कह रहा है, sir, awesome, आशा कह रही, yes sir, zero route, चलो, सब पो, किसी को भी कोई, आप पो कोई doubt है या, कोई doubt है, मैं चालो करूँ, 28 questions, आज हमारे पास में, जितने भी questions होंगे न, book value, market value, मैं सारे टक भी questions गवर कर लूँ, आज आपको ऐसा लगा कि सब कुछ आ रहा है, ठीक न, कल्यानम Limited has an operating profit 34,50,000, and has employed a debt which gives total interest charge of 7,50,000, the firm has an existing cost of equity and cost of debt 16,000, यहने का KDK दिया हुआ है, अब यह इतने 75,000, का fund लाने के लिए, उनकी वास में additional date उनको 8 टकके से बजार में मिल सकता है, पेज नमर काई तक क्या था है, यह ना, 11, ओके, यहां पर लिखा था, कि 8% से उनको, and will not be, यहने कि जो नया पैसा आएगा, 75, पूरा कि बोरा किससे आएगा, date से आएगा, और किससे नहीं आएगा, यहां, यू और रिक्वाइट टू कैलकुलेट वेड़ेड एवरेज ग्यापिडल बिवर न्यू प्रपोजल, अब पहले उनको किते पैसे चेए थे, उनके बास थे, सेवेन लाक फिफ्टी थाउजन, इंट्रेस चार्ज था, और दा फॉर्म्स एग्जिस्टिंग इक्विटी एन कॉस्ट अफ देट, कितना था, इनकी डेट कितने का था, 16 परसेंट, तो क्या आप मुझे टोटल डेट बता सकते कितनी है, बोलो कैसे, साड़े साथ लाक इंट्रेस्ट है, और वो सोला टक्के के भाहु से है, साड़े साथ लाक को डिवैड कर रहों में सोला टक्के से, कितना आएगा, यह हमारे पास में दोनों के संक्या आगे, बराबर आएगे दोनों, कैसा क्वेशन है, फिरकी लिए इसने, डाइरेक ने दिया, आपने को अमाउंट भी ढूंड के निकालना पड़ रहा है, समझा, इक्विटी डेट आगया यह, अब बोलो, वेट कैसे निकाले, अरे टोटल ले लिए यार, तु करोड़ शिक्टी टू लाक्स की वेट तो निकाला, बच्चो का कहा में, और यह केड़ी के ही तो दिया, अरे, यह 16 परसंट, यह 8 परसंट क्यों लिया, यह पहले सर क्वेश्टन में दिया था, उसमें क्या करना, आ गया अंसर, अरे बेटा, यह कॉस्ट अफ डेट लिगाया है, नहीं, पर कभी कभी क्वेश्टन में लिखा हुआ, यह केड़ी खुदी है, तो अल्रेट वो टैक्स माइनस होने के बाद का होता है, जब वो लिखते इंट्रेस्ट इतना है, इंट्रेस्ट 15 टका तो उसके दमें टैक्स माइनस होगा, अगर बैलेंश में लिखा होता है, 10% डिबेंच अथ, उसके दमें टैक्स माइनस होगा, पर वो खुदी लिखेंगे, यह खुदी केड़ी है, तो केड़ी तो टैक्स का इफेक्ट माइनस होने के बात का यह होता है, अब चलो, आफ्टर में क्या हुआ, आफ्टर में दे, आपकी जो है, इक्विटी वैसी रहेंगी, यूँकि आपने जो एक्स्ट्रा 75 लक्स दाए, किस से राए है, डेट से, तो आपका यह एज़िट इस है, कौन सा वाला, अरे कुछ बोलते क्या, यह कितना है, यह तो एज़िट हो गया, अरे बोलो यह रहा हूँ, और आपका डेट पहले इतना था, आप डेट यह एड हो गया, तो आपके डोडो डेट हो गया, अरे पहते है, लग्यली इसकी जंक्या भी उतनी हो गई, वन करोड़ सिस्टी लाक से, मिला उसको, सही महा रहा है, दोनों डेट को मिला लो किता है, दोनों मिला नहीं में लग रहा है, वो वन करोड़ सिस्टी लाक सेवेंटी फाइदा उनी हो रहा है, जो कि पहले एक्विटी गया, इसलिए वो पचास-पचास ठक्या हो गया, और इसको तो 8% से ही मल्टिप्लाइ करेंगे, क्यों, यूँकि नहीं के साथ में आपका प्रॉफिट भी तो बढ़ा है, बोलो बच्चों बोलो क्या बोल रहा हूँ मैं, यह दो को ऐसा, कैसे अभी नहीं के साथ में कितना प्रॉफिट बढ़ा है अपना, और पहले कितना था, तो 34,350 प्लस करो कितना, 14,25,000 बर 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 बोल रहा हूँ मैं, दोनों profit अड़ करो, दोनों इंटरेश मैनेस करो, दोनों का इंटरेश कनता है, एक तों इंटरेश 7,50,000 है और दूसरा इंटरेश केतना है, 6,00,000 मैनेस करो, फ़र क्या होगा, परसेंटेज निकल गावर 20.88, देखो आया 20.88, हो क्या अंसर खतम, कैसा था क्वेश्टन, कैसा, See, I am not taking the regular questions, जो आपको बार-दस questions ऐसे कर रहा हूंगा, जो एक जैसे है, तो आपको मजा भोता आएंगा, पर उससों कुछ फाइदा नहीं है, I am just trying to cover varieties, different varieties, ओके, आगे बढ़ते हैं, 39 करना हैं, now where, now where, May 2018 में question आया था है, Limited wishes to raise additional capital 10,00,000 चाहिए इनको, कितना चाहिए, क्या चाहिए, अधिस्टा के बढ़ते हैं, 10,00,000 रुपए, ओके, यान इड़ाश अ प्लान, इड़ाश प्लान, इड़ाश थ्री लाइक्स क्या है, in the form of retained earning, उनके उसमें 3,00,000 रुपए अल्डीड है, याने कि उनको चाहिए थे 10,00,000 रुपया, अरे 3,00,000 चाहिए थे भया उनको, हाँ, इदा से क्या लिको, उनको चाहिए, डेट इक्विटिटिजी 4 इस्टो 6, याने कि 4 and 6 बराबर है, 4 क्या है, और यह क्या है, हम, और पता है, इन 6,00,000 में से, इनके अल्रेडी 3,00,000 रुपय किस से आये हुए है, यह रिजर्व से आये हुए है, और बाकी 3,00,000 कहां से आएंगे, समझा कि मैं क्या बलाओ, अरे समझा कि भया, क्या समझा बताओ, सर, इनको 6,00,000 चाहिए ता ना, तो 6,00,000 में से 3 तो अल्रेडी रिजर्व में हैं ही, याने कि मतलब क्वेशन का यह क्या होगा, वालों, यह खोश लोग क्या करेंगे, ए भया, 10,00,000 है ना, 3,00,000 अपने घर में है ना, तो 7 को 7,00,000 का 4 इस टू 6 नहीं हैंगा, 10,00,000 चाहिए, 3,00,000 घर में ही है, 7,00,000 लाना है, 7 को 4 इस टू 6 में डिवाइडने गा, इसा मतलब नहीं है उसका, 10,00,000 का ही 4 इस टू 6 आएगा, और यह 4,00,000 किस टेंगे डेट से, और 6,00,000 में से 3,00,000 तो रिजर से है ही, और 3,00,000 एक्विटी से, ऐसा उसका मतलब है, तो यह सब आ गया है, EPS आ गया है, डिविडेंट पर होटा, ओगाइस, क्या खवरेंगे, बस कुछ नहीं, वैक निकालना है, बताओ बच्छों, वैक कैसे निकालनेंगे, वैक निकालनेंगे, वैक निकालनेंगे, आपकेसे में पांच को और मोना ची, 되는 energy, source, amount, weight, rate, work source, दो, तीन, तीन source है, एक equity, एक reserve, है ना, equity reserve, और date में भी दो बच्छे हीए देट One, date Two, because पहले वहले date का 10 टका है, दुस्या लेटी का 16 टका है, है ना, आगे बोलो, क्या करेंगे आपे, यह हो गया date, यह हो गया equity, हम, हो गया, इसका अगर इतना इसका एका इतना इसका इतना हो गया चलो आगे ब crowd एवरिबडी वालकम बैक दोस्तों ये चार लाख में से आपको दो एक लाख स्यार मिलेगा दस ठके से और बाकी मिलेगा सोला टके सर कहां लिखा है अरे बाई क्वेश्चन में दिखा है इसे कहा कर रहो है तो सर अगर मानलों डेट का पता है हमको दस ठका तो दस ठके में से परसेंट सोला बन जाएगा आठ परसेंट तो वो तो मिल गया आप बताएंगे रिजर्फ की वेलेशन तो EPS दिया है DPS दी किता दिया है यह दो एक स्पेटर को ती है दस तेने किया डी वन के दो पॉइंट दो मार्क किया 44 प्लस किता करो में दस तका किता है गार आंसर किता है 15 परसेंट यह हमारा क्या है के ए और के इस इकोल टू के आ हो गया आगया कि देखो थ्री लैक्स थ्री लैक्स यह आगया यह तो वेट निकालना आसाने क्याल से ओला काम है 15 15 585 कैसे हो गया तेन का पचासतर का टेक्स गया और इसका है और यह आगया अंसर ओके गाई जारू बेरे समझ में आया के कुछ अरे समझागा अभी या ओके नाव नेक्स वन कमान करेंगे 2121 पूजा तो जैसा नहीं कोई कि दूजा दोस्तों कि मैं आपको कहीं ले जाना चाहता हूं कि सरे एक्जाम डिले होने के क्या चांसेस लगते हैं कि आपको क्या लगता वैसा क्या जवाब दो एक्जाम कवे तीन में से और इलेक्शन कवे तो लेटी होगा ना पर एक्जाम तो क्यों कि आई सेंट्र एलेक्शन लेट हो जाएंगे आप दियार वेरी स्मार्ट देनों हाव तो ब्लेए अराउंट पता इस क्वेश्चन में क्या है आपको बुक वैलू से भी करना है और मार्केट वैलू से भी करना दोनों तरीके से करना पहली बार ऐसा संजोगा रहा है जिसमें बुक वैलू और मार्केट वैलू दोनों से भी करना है क्वेश्चन एक है आंसर दो आएंगे यह ना आप बताओ ना बच्चों वो पांच पॉइंट कौन से वांसे सोर्स अमांट वेट रेट वैक एसा दो नबढ़ींगा यह दिखो यह करेंगे बुक वैल्यू से एक करेंगे ते बुक वैलू और मार्केट वाल्यू राइट व्लोगे इन पांच में से एक चीज नहीं आएगी रिपेंड रोना हएग एगा तो पहले बुक वैलू कर लेएंट बूख वैल्य में सारे रेट एज़ेस 15 1 20 10 इन सब को आज इस यहां पे लिख दो ना हो गया लिख दिया है सब कुछ भी बदलाओ नहीं बटा बुक वैली क्वश्चन में भूल्य दिया है इनके वेट निकालनों तो बच्चों के वह वह निकाल लेंगे आप आप दिखिएंगे रेट केसे निकाल लेट चैनु प्लीस टेल में रेट कैसे निकाल लेंगे चलो Flaurina Tata Baking व ग्यार्णा विल्रम पॉल्ट रिमिन गैर नहीं हारा हां हाहहा आपको kp निकालना पड़ेगा यहां बेकॉज वहां पे रिडीमेब्ल है देखो यहां पे लिखा है डिडीमेब्ल लाइफ केत्धी है ड़ली स्लेंटीर है कि आफ्टर सिक्सियोस और सेलिंग क्या लिखाए है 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 रिडिवेवल टूनियोर्स का अच्छा यह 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 समें तक है यह दिबेंचर आगे ओके फाइन ठीक है बोलो बच्छों के पी का फॉमला क्या है पीडिये पीडि किता है ग्यारा प्लस आर्वी अन्रेड और आज कितना मिला हमारे आतमें 75 25 का नुक्सा नौकिते साल म है दस साल और यह 100 प्लस 75 डिवाड़ बाइ टू बोलो रहे आंसर के तभी है अरे करो जल्दी आरो हूं अरे करो यारो आरो आंसर आरा 15.43 बुक में मैंने सारा बना लिया वेरी गोट अक्रिती 15.43 चलो केडी बताओ केडी एक्सपेक्टेड नहीं केडी कितर है रिदीमेबल आफ्टर सिक्स यूर्स और सेलिंग एटी तो यहने क्या आएगा केडी देबंच किता है या 15.5 माइनस वान माइनस टाक्स प्लस बोलो क्या आएगा rb किता है रवी ठेड हात में पायसा कितना आया 80, 20 किससे रिवाडे करो मैं इसको अरो किस्ते रिवाडे करो मैं सको ? और कितने साल गां है है? और यह आएगा 90 न सब लो कितना है केड़ी का आंज एथा ट्वल पॉइंट देख आंसे नहीं तो एग अगले साल का एक स्पेक्ट नहीं की अगले साल का सुने बात में कह देना चाहतों आपको बार बार इसको लेकर हम लोग बात नहीं करेंगे इसको डीवन मानते हैं इसको डीजर एक्सपेक्टेड नेक्स्ट येर एंड ओफ करंट येर अपकमिंग पास्ट येर का डिविदेंट पेजे ऐसा लिखा है करंट येर का डिविदेंट लास्ट येर का डिविदेंट सुनू जरा मैं क्या बोल रहा हो अगर ऐसे शब्दों को प्रयोक क्या होगा एक्स्पेक्ट डिविदेंट नेक्स आइर का डिविदेंट giant येंड अगली सीन का क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो और इन लेक्षे से समझ सकते हो आगे पढ़ेंगे अरे बोलो भया समझ वाया क्या अरे कुछ तो बोलो शोड़ा प्रोसीड चलो लेट्स प्रोसीड अपना वो बता हो रहे है भाई 3.6 तो इसका वो है सो केई इस इकोल डीवन डीवन 3.6 पीजरो कितना है मार्केट प्राइस 40 की और जी कितना है जी कितना 7 परसेंट बोलो कितना 16 परसेंट सर आपने सबने क्यों निकाला अरे बेटा ये जो फॉर्मेट दिया था ना उसमें आगया ना इस बहुत आपने निकाला डेट आपने निकाला अंसर आगया व्यक्क हो गया बताव मार्केट वैल्यव से कैसे करेंगे बोलो मार्केट वैल्यव में आपके सोर्स वाले कॉलम में इक अड़ जाएगा जिसका नाम दिक विदर एक्विटी प्रेफरेंस रिट कौन सा किर्न वेह सी इदर देखो इदर देखो स्क्रीन पे यह बोल रहा है 10 रोपे का एक है आप पंद्रह करोड चुख यह जनिंग इन कितने श e 5.0 शेर स से देड़ करोड शेर्स और इसका भाव क्या चल रहा है चालिस दसका चालिस हो गया तो देड़ करोड को अगर चालिस से मुल्टिप्लाइब कि रसाट करोड आता है तो मैं अमाउंट में लिख दूँगा साथ करोड देखो मैंने 60 करोड लिख दिया सही है 60 एरोट नेक्स्ट अब बोलो प्रेफरेंस पहले किते गाथा सो का अब किते गाओ गया 75 याने गाओ सो 75 लाक्स लिख दो यागा 75 डेट के बारे में सो का सी हो गया याने की देट आपका 10 करोड का 8 करोड हो गया कि क्यों नहीं होगा लोन है वो डेट है डेट फंडेंड फंड फंड के रट चिंट होता है यह लोञ लिया नहीं बैंक्स है के लोन का पैसा चेंच लॉद अगफ विखता नहीं है यसे साबसंटेश तो आप निका लगे और प्रेट तो दिये अरे परसेंटेज तो अभी निकाले ना अरे यह उपर से नीचे शापना है बस इसमें कोई चैन्ज होंगे सोला परसेंट यह सब आभी उपर से नीचे लिखना है अपका वैगा जाएगा यह ऐसा है कि हमने आनोगा क्वेशन देगा क्या क्वेशन देखा जिसमें बुक वैल्यू भी देख लिया मार करें आई थिंग आपको दोनों समझ में आए हां बुक वैली भी और मार करें एक का फरक है कि कंपनी ने कंपनी ने देख यहां पर लिखा है है यहां पर लिख रहा है कंपनी मार्जिनल कॉस्ट दस करोड़ का और रेज करें अगले साल तो अब उस केस में क्या होगा दामाउंड वे रेस भाई रेज इन एक्वेट इकवल प्रपोर्शन गंपनी करोड अर्निंग एडिश्टन इस्यों इक्वेट इन एक्वेट नेट प्राइज यह इत्ता हो जाएगा और डेटी सब हो जाएगा यह सब मुझे बाद में पढ़ना है पर मुझे पहले पढ़ना है कि तीन टाइप के वैक निकलते हैं वैक निकलता है एक एग्जिस्टिं और पुराना दोनों वाला मिला के तो इस ते तीन टाइप के एग्जिस्टिंग फिफ्टी यह तो हमने निकाल लिया अलरी 10 क्रोड का भी निकल सकता है और टूटल भी निकल सकता है अब देखना है क्वेश्टन में exactly कुछा क्या था क्वेश्टन में क्या पुछा था कि प मार्जिनल कोस्ट ऑफ कापिटल शेडूल फॉर था कंपनी इफ टेन करो नेक्स्टियर गिवन फॉलिंग इन फॉलिंग इन फॉलिंग इन देखना है अगर वह बोलता है टोटल का निकालो तो मैं 68.5 यह दोनों को लिख लिख की निकालता है पर अभी उसने क्या बोला है है और अदर क्या क्या बोल रहा है कैसे नीकालत 10 कोर्ण कांसे लाए उसने इसलिए आपको यह पाता है Maarайте बांखी किह अंगा एक विटि और रिजर्व तो बोल रिजर्व में हमारे पैसे देड करोल अल्री पड़ हो है तो हमार पास रिजर्व है 1.5 का एकुटि यह साड़े थीन का और देट धाई और ढही का है यहां पे लिखाओ यह 5 पांच क्रोड चाहिए और यह पांच चाहिए और यह पांच चाहिए तो इनको आईसा रेट दिया है 2.5 कि दोनों का लगरेरेट्स है रेजर अलड़ी 1.5 दिया है यह 3.5 दिया हुआ है वेट तो आपको समझ ही जाएगा आप क्या करेंगे बताओ वे वोんで गो डशुव देड की सामने किसको लिखीं कि अबाद देड़ो डेटका रेट कैसल रहे है sneaking इका पंद्रा टकका है और इक स्लूरा का है टाकल चलीस पर्षंट है तो पंद्रह मेंसे 40 टकтरे तो नो टुपर्षंट है और सोला में से निकालेंगे वो बोल रहा है कि अब जो एक्विटी है ना आपका यह प्राइस हो जाएगा आपका 32 यानि कि आपका यह हो जाएगा पी 032 ग्रोथ किता है 7% देगा और आपका क्या बोल रहा है वह हूँ कि दीवन किता है 3.6 ही है ना तो यह बरावर है कि निकालो दरा 3.6 अपॉन 32 18.25 यह रागे आगे ना 18.25 देखो दरा क्या कि आए पर अच्छा वो क्या कि आए अच्छा वो क्या कि मैं समझा दो क्या कि आए सुनो ज़रा एक नेंस सब्सक्राइब क्या डिखा है यह लिखा नेक्स्ट यह यह ने कि पूराने के अंदर एक बार आड़ करना है और फिर और एक बार पैसे अगले सार रेज करें तो अगले साल का दीविडिन किता है 3.6 प्लस 7 परीषेंट यह हो गया अगले साल का दीवन अगले साल का दीजीरो और उसके अंदर आह उसके अंदर और 7 पर से आहा को हो जाओं ओ रिर में यह इतना आपका थे वाइंट m ना तो 3.6 प्लस केता था 7 परसेंट तो ये क्या है 3.8 जो है वो D 0 हो गया और उसमें एर करना पड़े और एक बस 7 परसेंट 4.1 क्योंकि ये जो पैसा 10 करोर जो है न अगले सार इस्जू कर रहे है तो उसके पॉइंट वेसे दिवन क्या एगा 4.12 तो ये 4.12 ने ईखना ड़लन कहता है पहले ऐसे यही एक्सक पेंटर है ओक्सं़ हर ये और यह इसक्पेंटर था तो उसके नंद लेक इपरारा आट करना तो 3.83 भाएग करेंगे उसके मारकेंत प्लस कहता मारकेंट प्लस किवेड किए कि था हो गया और यह कुछ तो 12 पॉंट कुछ आ रहा है फ्लस साथ तो 19.03 आ रहा है तो यह 19.03 आपको एक विटी आ रहा है कि पर इसमें याद रहे हो दोस्तों यह ऐसा एक अनुवा कुश्चन है जा पर क्यार इस नौट इस इगल टो के यह क्यों मालूम है बोलो क्यों नहीं इसमें कुछ गडबड है और गडबड आपको बहुत समझना जरूरी है बहुत ही इंपोर्ड़न चीज में पढ़ाने जा रहे लाओ आपको बता है यह जो है न यहां पे इसको 18.25 क्यों लिखा पता हो कि मुझे आप मुझे सब खुला सा दे सकते हो हो कम 18.25 यहां पे आ रहा है 18.25 कहां से आया है 3.67 परसेंट बोलो students kindly note that if the floatation cost is given then k is equal to not kr because net proceeding will be changed for k and kr इन के फॉर्मुला आपको ऐसा लेना पड़ता है और इसमें इसा लेना पड़ता है कई पर आपको flotation cost दी है question में कई पर flotation cost दी है flotation cost दी है लड़ी के नहीं हाँ बोलो जल्दी मैं आपको एक question दिखाता हूँ जापे ऐसा होता है एक मिनिटा आपको बहुत इंटरस्टिंग प्ली समझना पड़ेगा मुझे बोलना है बोलू के मैं अभी आपको मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या होता है जैसे कोई question मैं ऐसा दिया होगा अगर यह floating cost दिया है और floating cost है for example दो और face value है 100 ओके और इसके उपर हमें देना है दीवन पाज रुट है ठीक है ना और ग्रोथ है 10 परसेंट है ठीक है यह floating cost है यानि कौन सी cost जो brokerage cost और यही question के दो आंसा बनेंगे इसका के ई किता निगलेगा किता के निगलेगा इसका के किता है पाच अपन किता करो में face value minus किता आएगा आपके हाथ में किता पैसा है दो यानि दो हो जाएगा और प्लस किता परसेंट दे जाएगा दस परसेंट यहने कि 5 अपन किता हो जाएगा 98 प्लस 10 परसेंट यहने किता आएगा अक्सर क्या करते है अपन पता है आपन क्या समझते यह is equal to kr है formula करता है k is equal to kr बट जब flotation cost दना flotation cost एक इसी cost है जो सिर्फ actual में issue करते समय लगती है reserve को लाने के लिए लिए लगती है इसलिए क्या करते है बच्चों इस समय अक्सर जैसा होता है के is equal to kr वो सेम ही हो जाता अगर यहां पर floating cost नहीं होता पर जब floating cost होती है तो दूनों के और क्यार अलग हो जाते है आप ऐसे समय पर क्या होगा 5 तो ठीक है पर आपको यहां पर 100 लिखना पड़ेगा और यहां पर करना पड़ेगा 10 परसेंट बहुत कितना आए गांसर क्या समझा आपको उता हो यह आपको समझा पड़ेगा द्यान सुनना 99% किसे में जापर floating cost नहीं है वहां पर हमेशे क्या होगा के निकाल लिए तो आपको लिखना ही पड़ेगा इसको हाइलाइट करो यह बहुत ही important चीज है यह खतरनाक चीज है कर दो कितना चीज है समझा लाइस्ट्रमिंग कोई डाउट है पूच सकते हैं मुझे इनी डाउट प्लीज दो आस्क तो अक्सर क्या होता है के इसे को टो के आर होता है पर के इसे को टो के आर कब नहीं होगा जब वहाँ पर फ्लोटिंग कोस्ट होगा इतना दिमा में डाल कि फ्लोटिंग कोस्ट वाले जो खर्चे सिर्फ के के लिए वो के आर थोड़ीना कोई इशू होता है उसके लिए थोड़ीना कोई ब्रोकरिज लगेगा यह लिख लिए आपने वही फरक है अगर मैं आपको यहां पे एक क्वेस्टन पर लेके जाओं तो अगर यहां पे एक क्वेस्टन पर लेके जाओं तो आपको यह एक्जाक्टी समझ में आगा यह भी एक थर्डिशन को क्वेस्टन हो देख लो कुछ अजीव सा क्वेस्टन है यह क्वेस्टन पर देख लो क्या लिखा है सुन जाए देहन से हम इतर देखो अच्छा गंशेप्ट है कभी आपने यह सुना है वाट दी इन बाए एक्स डिविधेन्ट डिविडेंट मिलता के नहीं मिलता इस पर X dividend पर मतलब मिलता नहीं तो the ordinary shares are currently priced at 39 X dividend preference shares are priced at 18 come dividend the debentures are selling this this ये लिखा है X interest the applicable tax rate ऐसा लिखा है इतना cost of ये देखो बच्चो क्या लिखा है यहां पर जहां से देखना इसका concept समझोब है dividend 50 declared but not yet paid on first may एक में के दिन 2550 थे कम प्राइस की बाद seller will not get the dividend buyer will get the dividend यानि कि जब कम प्राइस दा कम प्राइस तो कम प्राइस में किसको मिलता है seller को नहीं मिलेगा जो buy करेगा उसको मिलेगा कम याने कि उसको उसके साथ मिलने वारा है मैं अगर आपको बेचू रिलाइस आज और कम वारा बोलो कम याने की आपको में shares भी मिलेंगे और dividend भी आपको ही मिलेगा दरावर एक में को मैंने आपको एकस डिविडंट बेचा तो किस को मिलेगा सेलर को मिलेगा बायर को नहीं मिलेगा याने जab मैं एकस से बने एकस ने की पूरानी हली आपकी नहीं तो मैं अगर आपको एकस डिविडंट बेचूंगा तो इसका मतलब क्या होगा आपको डिविडेंट नहीं मिलेगा मुझे डिविडेंट मिलेगा और कम बोला तो जब आप बाई कर रहे हो तो आपको मिले है कैल्कूलिशन अब वैक इदन देख लू अब ध्यान से करेंगे यहां पर और शेर प्रिमियम रिटेंट यह सब लिखा हुआ है और वो बोलते हैं वैक निकालो उन देपेस्ट अब मार्केट वैल्यूंत तो पहले बताव मार्केट वैल्यूंत में क्या नहीं आएगा रिजर्स नहीं आएंगे, पका नहीं आएंगे तो क्या आएगा फिर? सब आएंगा ना, प्रेफरेंस भी आगा, डिबेंशर भी आएगा इकव्टी कितनी है? ये तो नहीं आएगा और शेर प्रीमियम भी नहीं आएगा ordineεις किते है? पाँच लाग पर मार्केट वैलु किया चल रहा है? मार्केट वैलु किता चल रहा है? 39 एक्स डिविडेंट है, है ना? The debentures are selling this applicable tax rate इतना 30% and KD cost of equity has been estimated 19% कोई बात, तो दोस्तों यहाँ पे लिखा है 150,039 इसका मतलब क्या हुआ? 39 क्यों लिए हमें? अक्सर हमेशा X dividend पे ही हम लोग को करना पड़ता है इसका मतलब क्या होता है? X का मतलब क्या होता है? excluding dividend याने कि मतलब जो X करता हूँ मैं जब मैं X dividend की बात करता हूँ तो हमेशा बायर को dividend नहीं मिलागा, कैसको मिलागा? तो इसे लिए यहाँ पे कंपनी से करेंट ली प्राइस रट थर्टी ना एक्स डिविदेंट तो बिलकुत सही जैसा चाहिए हमें वैसे होता हुआ हमेशा हमेशा हमें किस की तलाश होती है? तो कितना हुआ? आपका कितना शेर से 50,000 मुल्टिप्लाट बाय कितना से करो 30 नहीं तो कितना आंसर आगए? तो बराबर है? अब थोड़ा सा देखो यहाँ पर क्या लिखा है? प्रेफरेंस प्रेफरेंस शेर से से प्राइस डट कितना लिखा है? 18 कम डिविदेंट लिखा है और यह 4 लाग लिखा है. चार लाग अमाउंड लिखिए और फेस विखती है? 25 की. तो यह क्या हुआ? यह बुक वैलू चल रहा है? है ना? और मार्केट वैलू कितना है इसका? 18,18. फेस वैलू कितनी थी? और इसका कम डिविदेंट कितना है. आपने किस प्राइस पर चाहिए? अपने को मार्केट वैलू नहीं कालना है. क्या किया उन्होंने? फेस वैलू है? और फेस वैलू के ओपर डिविदेंट कितना है? अरे बहुत पच्चिस के पर आट तक का, तो कितना होगा? दो. तो कम कितना है? आपको कुछ नहीं भी संजाना नहीं चीज़ समयंगा. आप जब मार्केट वैलू का प्राइस दिखोगे, वो एकस पर आना ह एकस इस उकल टू कम मानेस डिविदेंट तो कम की पर इस कितना है? अट्रा में से दो रुपे निकाल दो. रुपे कहां से है? पच्चीस रुपे का मुल्टिप्लाइब वाइए अट परसें, तो रुपे हो गया. तो कितना है वो? शोला. तो सोला को मुल्टिप्लाइ करो क किते से अब इनके समें चार लाग रुपे डिवाड़ बाइब पच्छी से या निके समें 16,000 शेर है 16,000 को डिवाड़ करो किते से 16 से तो 2,56,000 आएगा है है हमेशा आपको एक्स पे लाना है ठीक है तो एक्स पे ला लिया हमने क्यों कम पर दिया था कम का प्राइस किता था अट्रा अट्रा में से दो रुपे मैंने सकी सोला है और डिवेंचर किता दिया है डिवेंचर तो उतने हो गए यह छे लाग डिवाड़ बाइब हंड़ किता हो गए तो 6,000, 6,000 का मुल्टिप्लाइब किता प्राइस उसका वो अलड़ी एक्स इंट्रेस्ट है 120 है तो 120 को मुल्टिप्लाइब कर दो साथ लाग भी से रहे है कुछ नहीं समझाना भाई इतना वाद याद रहो मैं आपको समझा रहो सुनो इधर देखो मेरे पास एक बात समझ क्या तो इसलिए क्या होता है आप हमेशे मुझे एक्स बेचोगे आप सेलर हो आपने होल्ड किया तो आपका डिविडेंट आपकोई मिलना चाहिए तो मुझे एक्स की वाल्यू मिलना चाहिए अगर मैं बायर हो तो 20 रुपे का कम वाला वैल्यू एर 18 रुपे का उसका 18 रुपे का प्राइस और 2 रुपे डिविडेंट है तो जब मैं बाय करूंगा तो मेरे लिए तो आट्रा भी करूंगा तो मैं 20 ले भी लूंगा तो 2 रुपे मुझे मिलना नहीं चाहिए इतना बात याद रुको अगर और कुछ नहीं से लॉजिक नहीं समझ में रहा तो इतना यह सद्याद रुको कि कम जब लिखाओंगा तो इसको एक्स पिलाना है आप जब भी मार्केट वालू का कॉलम लोगे तो इट आस टू बी एक्स और एक्स के लिए ही काम करना था कम मैनस डिविडेंट बागी एक मैं बैस ओई क्वेस्टन लिखार हो है 48,41 झाल खुई हुआ से टुई चाई झाल भी मार्केट रिखार हो इसक्स पिल्ग एक्स बागी करेंगा झाल रहां रहां जाल अच्छा question है वाज़ा दोस्तों यह question आपके लिए ढूंगे निका रिखास यह है आपको निकाला वैक निकालो वी मार्केट वाले किसे आपसे और मार्केट वाले जब निकाले तो पांच कॉलम हैंगे प्रिफरेंगे और आपके लिए अब उसकी मार्केट वाले निकालना है तो मार्केट वाले कितनी है वो देखना पड़ेगा अभी क्या तीन लाक रुपे के थे और तब क्या था इनका हंड्रेट का 110 हो गया याने तीन लाक का 3 थीजार हो गया तो यह थीन लाक तीसे जार हो उसके बाद में ये ढही लाग है तो यहां पे इस दो रुपे की चीज एक सौ रुपे हो गई यानि ढही लाग में आट परसंट बढ़ा दो कि दो लाग सतर जार होगे है और ये था दस रुपे का ये कितने का हो गया है जार आप ठच्छीज ये धाई गुना बड़ गया है तो पांच लाग का धाई गुने अने साधे बारा लाग हो गया है यह जादे बारा इसकी टोटल अगे इतनी और परसंटेज भी आगए ठीक है न अब उसका क्या निकालना है अरे बोलो क्या निकालना है उसका केडी के न कुण सा पेज़ है है हाँ यह 10 परसंट है ना तो 10 यानि की इंटर्स किता है दस ब्रैकेट में क्या करूँ प्लस क्या आएगा आरवी आरवी किता है गारि-मंडर्स किया करूँ एट दिवाड किया करूँ लाइफ के तथ दस साल कर न सो पर डवेंचर डियमेबल एट पार और दा मारेंटरї प्र निल्ली ओरर जेर इस अार-वी किता है अरवी तो हंडर्रे जैज्ट already अरवी किता है हंड्रे अ हमें future में कित्ते देना है उसको redeemable at par लिखाए ना यानि कि आपको future में 100 रुपे देना है आज अपने हाथ में कित्ते पैसा है 110 आए है ना और minus कित्ते करें है दो रुपे कि अरे market price ने एक सदस कित्ता है अपने जब issue क्या था वह issue क्या था 100 रुपे में और redeem भी करना है कित्ते में पर सिर्व market price उसकी इतनी है तो market price उसको क्या करेगे ये तो market price तो market price के लिए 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 तो तो अपना आर्वी कितना है जो मैंने इसके बढ़े बोला तो गलत बोल रहा था तो यह कितना हुआ 100 यहने आपका redeemable value 100 है और आज आपके हाथ में कित्ते पैसा है का 100 मैनस दुआ है तो 90 बदाब ठीक है यह सब हो गया तो इसका answer है 7.21 अब यहां पर पता दो कित्ते पैसे प्रेफरेंश है 100 पर प्रेफरेंश है रिडिमेबल अट किता 3% प्रोटेशन कॉस्ट बताओ आपके समें 100 रुपे की चीज़ कित्ते में आपने 97 रुपे आपके तो आपका एंप 97 आएगा और आपका redeem जब करोगे तो कित्ते में रिडिम होगा 100 रिडिम होगा बता परे और यह मार्के प्राइस क्यों दिया ओता था कि मार्केट प्राइस का जो वैली है उसके लिए आता है ठीक है ना तो आप बताओव हिसा कित्ता आएगा kp so KP आने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको आपको यह 12 करना पड़ेगा 12 आद भी किता है आज हाथ में किता है डिवाइड भाइड किता करू और होल अपॉन किता करू अंसर जो भी आएगा है यह आगा है अपक KP इस लोके यह आगा है 12.48 यह आगा है इतना और यह सब डेटा आपने आपर भर दिया के यह बताओ कैसा है के यह चार आपका इक्विडी शेर्स है जब फोर फ्रोडेशन कोस्त मार्केट प्रेस तो 25 तो आएगा नीचे पीजिरो नेक्स यह का डिविडिन किता है दो तो आणसर कैसा है का दो अपन 25 माइनस 4 बराबर है प्लस किता है गा बस यह जो भी आणसर है गा बस यह जो दालना है उसमें आगे आपका अंसर काल इक्विडी में 25 मेंस 4 बराबर है अगे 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 शेर शेर मारकेट में जब हम लोग कभी भी कोई इक्विडी इस्यू करते हैं तो वह कभी फेश आलों पर थोड़ी ना करते हैं आप अप में याद रखना में जो कह रहा हूँ आप सबी लोग याद रखना एक बहुत भारिवत बदा रहा हूँ जब आप नेट प्रोसेडिंग करते हो तो कभी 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 कन्फिशन होता है मार्केट प्राइस क्या ले अगर वह चीज सौकी एक सो दस रुपे में बिक रही है और उत्ते पर सम्कों रियलाइज हुए है तो आप अगर ऐसा बोलो तो आप ध्यान रखना बहुत अच्छा काम का बोल रहा हूँ अगर मानलों इसकी फेस वैल्यू सो रुपे है और कंपने इसके रियलाइज किये रियलाइजड ए तो आपका एनपी हो जाएगा 110 अगर मानलों आपका फेस वैल्यू है सो और ऐसा लिखा है मार्केट प्राइज 110 तो फिर भी नेट प्रोसिदिंग सो आएगा ऐसा लिखा हो का फेस वैल्यू सो सोल्ड एट सोल्ड एंड रियलाइस्ट सोल्ड एंड रियलाइस्ट 90 तो आपका नेट प्रोसिदिंग 90 माना जाएगा सुनो जान से MRP बोर्ड लगाया हुआ है भार दुकान के भार बोर्ड लगाया है यहां पर जो गाड़ी है वो चार करोड में मिलेगी आपने दुकान में जाके वो उसका सौधा किया बार्गेनिंग के तीन करोड में लाई तो यह market price is like you know having bored but actually market price और sale दोनों सेम नहीं होते है market price is like MRP यह इतने में है पर B की तो अगर market price 100 में भी लिगार पर B की 110 में तो 110 actual value है जो आपका net proceeding है आपके हाथ में कितने है भाव कोई भी कुछ भी वोलता है उतने में बिगा गया अब जैसे 100 रुपे की चीज़े बिगी कितने में 90 तो आपके लिए net proceeding क्या आएगा market price क्या लिखिए वो important नहीं what is important कभी-कभी ऐसा हो सकता market price भी उत्ती है और sale भी उत्ती में हो तो फिर दोनों का एंपी से में आएगा net proceeding समझा है मैं क्या बोल रहा हूं वो थोड़ा confusion हो सकता है आपको वो थोड़ा we have to be very shatir enough to understand क्यों कैसे language से खेलेंगे पर actual में मतलब क्या है मतलब अगर आप दो कोई अगर आपको रियल लाइफ में जब यह एंपी का मतलब जानना है कितने में actual में बेचा गया है यह क्या करते है आई से यह जानवच के language से खेलते हैं और जो मुझे पसंद नहीं है नेट प्रसेडिंग का मतलब क्या है कितने अग्षिल में भिका सब कट पीटके ब्रोकरेज जाके डिसकाउन जाके मेरे हाथ में कित्या है वह होता है नेट प्रसेडिंग लॉजिकली सोचो रहें आप वह शब्दों से लेंगे मार्केट प्राइस 110 है लेंगे में लेना चाहिए एक बार चाहे कोई भी शब्दों से अपना बेसिक प्रिंसिपल एकदम दिमाग में अचाहिए कि नीचे एंपी लेना है और एंपी का मतलब क्या है मार्केट प्राइस का मतलब नहीं होता वाट इसलिए एंपी में हमेशा रेलाइस वाट को तूनते है पर कभी कभी क्या करता है इसे जानमुच कैसे शब्दों में ट्विक करती है न तो इंसन कन्फूजन में आता है अरे यह लें के बोले तो उस समय पे आपको बोलना चाह कि अगर आपको नहीं सब्दों डालना चाहिए कि मुझे लग रहा है इन बाश्चाओं को देखके यह मार्केट प्राइज इतना है और एक्च्वल में पैसे मिले इतने है इसलिए मैं ऐसा ही रहो यह मेरा अजम्शन यह अंडरस्टैंडिंग है क्या होता है कभी भी शब् फिर मार्केट प्राइस क्यों दिया होता है मार्केट प्राइस क्यों दिया होता है और अपना हमेशा जब उसका actual में अपनो KD, KE और KP निकालते है न, उस समय पर क्या करना चाहिए, KD के लिए और KP के लिए, जो net proceeding याने की actual पैसा जो realized हुआ, वो देखना चाहिए, conceptual clarity है, okay, I think guys हमने almost सारे variety के questions देख लिए है, done with this chapter, बहुत सारे questions की, बहुत सारे, बहुत सार इतना question solve कर दो, ये 5 मा के लिए था 2019, इतना solve आप खुद करेंगे, I am waiting for you all, page number is 99 ये solve कर पाएंगे, देखो date चार लाग रुबे है, तो इकुड़ी किता हुआ, अरे 10 लाग चाहिए ना, 10 में date किता है, तो इकुड़ी किता है, तो सोर्स की कॉलम में क्या आएगा? एकुड़ी आएगा 6 लाग, और डेट के भी दो बच्चे बना दो, because date 2 लाग के लिए अलग रेट है, और date 2 लाग के लिए अलग रेट है, तो मुझे रहता है, source में तीन चीज़े आएगी, एक इकुड़ी और date 1 आएगा, और date 2 आएगा, amount कैसे आएगी? 6 लाग, 2 लाग, 6 लाग, 2 लाग, 2 लाग, percentage के साथ परसेंट, 20 परसेंट, 20 परसेंट, अब लिखा दो KD, KD कैसे आएगा भी है? 10 टका लिखा है, 10 में से टैक्स जाने दो, तो साथ आएगा, और दूसरे के तो 15 में से 30 जाने दो, साढ़े 10 टका, और के ही कितना आएगा? डिविडेंट पर आउट किता है, तो 4 का 25 टका याने कि 1 है, 1 है डिविडेंट, और ग्रोथ कितनी है? 10 टका है, याने 1.1 हो गया, डिवाइड बै कितने से करूँ? 50, प्लस कितने से करूँ? 12 पॉइंट? या आगे, और या अंसर है का? 10.82, एक बाद देख लो, आ रहा है ना? ऐसे क्वेशन हैंगे, पांच मार्क के लिए क्वेशन पूछा दो, आपको सारे के सारे कंसेप्ट अभी बहुत अच्छे से क्लियर हैं, एक क्वेशन बच्चाब हमेशे पूछे साथ, अगर DPS भी दिया और EPS भी दिया है, तो DPS से भी के यह नहीं गाल सकते हो, DPS 1 अबलिक P0 भी कर सकते हो, यह EPS 1 अबलिक P0 दोनों भी चलता है, आपको जोए अजम्शन नहीं ले सकते हो, दोनों के भी आंसर आई से क्रसम से अजिस्टर में होते हैं, जब भी कभी कोई बातों से, कोई शब्दों से confusion लगे, तो assumption लेने में हिच के चाना नहीं, डिनेकली डॉंट से कि यही सही है, आप बोलो कि मुझा लगता है कि यह का मतलब यही इसलिए मैं assumption मान रहा हूं, कि यहां पर यहां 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 यह वहां बड़े देर से तलास थी इसकी कि यह अललक क्यों आए, इक्विटी और रिजर्व का percentage अलक क्यों है, हां हाला कि यह question market value से किया हूआ है, अब सवार उट रहा है जब कोई market value से ही question किया हूआ है, तो उसमें reserve आया क्यों है, market value में generally reserve आता नहीं, पर कभी-कभी उनका जो के-ई और किया जब different होता है ना, तो मुझे reserve लेना पड़ता है, यह question को मुझे करना ही पड़ेगा, इदा देखो, यह बहुत अच्छा question है, दो मिट चीजे, बोलो, दो मिट, दो मिट, कॉल करो, दो मिट रहा हूँ, cost of equity कितना लिखा है, अरे बोलो, cost of equity कितना 10 point, audit and earning कितना दिये वा है, आ, यानि कि दोनों के दोनों, there are 50,000 equity shares of 10 each, return earning कितनी है, 15,000,000, है ना, तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, market price दी 50 की, यानि 50,000 को 10 से multiply करने के बदले, अब आपको 50,000 को 50 से multiply करना पड़ेगा, बराबर कह रहा हूँ कि नहीं, तो 50,000 को multiply करो 50 से, तो कितना 25,000, तो आप 25,000 की लिखना चाहिए आपने actual में अगर आप और रिज़र को ignore करना चाहिए, और 25,000 को कितने से multiply करना चाहिए, यह डारेट 10.41 से multiply करना चाहिए, आइसा करना चाहिए कै नहीं, देखो देखो ऐसा होना चाहिए देखो मैंने जान बुझक एक इनकरेक्ट है 25 लाग और 10.41 ऐसा करना चाहिए आपने अरे बोलो यार पर यह गलत है क्यों गलत है यह दोनों के रेट अब आपको क्या करना बड़े यह 25 लाग पट्रीस लाग रखना है पर पट्रीस लाग के दो अपार्टमरों करना पहटीस का कुछ-कुछ आएगा इक्वीटी में कुछ-कुछ आएगा रिजर्व में और से वह कैसे रिजरीड होगा कुछ-कुछ किता बच्चों पहले क्या सदॉत यह पांच लाग थो यह 15 लाग था क्या पांच लाग और क्या पंदर लाग अरे वह रिजव पंदराग था ना तो यह क्या रीशों में आते हैं दोनों यह वन इस्टो ठीम आते हैं तो आप क्या करो यह 25 लाग का वैल यह 25 लाग के रखो इसको वन इस्टो ठीमें डिवाड करो याने कि सवाचे लाग और और ठीक्टर जार बराबर देखो 625,000 और 825 मैंने 25 लाग को मैंने 25 लाग प्लस 15 लाग नहीं लिखे अरे वो 50,000 multiplied by 50 लाग का वालुशन 25 लाग ही है तो आभी भी मैंने 25 लाग ही रखा है मैंने 25 लाग प्लस 15 लाग नहीं लिखे सीव मैंने 25 लाग को ही दो पार्ट में डिवाइड किया है और वो क्यों किया है बिकॉज यह मल्टिप्लिकेश्ट रहा है जो रेट है ना वो दोनों का अलग है ना अगर दोनों का रेट सेम होता ना तो मैं 25 लाग को 25 लाग ही लिख्के मुल्टिपर रभाए 10.41 कर देदा बोल सही चल रहे हैं और अभी इस सब्सक्राइब को समझा ने टेन पॉट इसंगर यह वाला चीज में आपको पहले समझा रहा है कि जब भी क्या ने जल्दी होता हूं कि यार और कि यह अलग होंगे तो आपको लिखना है वही वैलू जो मार्केट वैल्यू आफ यह जो 30 का फरक पड़ा है न वो इसलिए बिकॉज यहां पर हमने इसको 10 टक्के से मिल्टिप्लाइक है रोग इसको 10.41 से किया है वो इसलिए 30 पैसे का फरक आया है दिए और अड़र्श्टैंड इस बाकी सारे क्वेस्टेंस आप लोग करेंगे रफ्तार के बुक से अच् ऑगर को मिलेगे एक नहीं चाप्टर की साथ में मंदे ठीक हम लोग शाम में मिलेगे सवा पाच बुझे थैंक यू सो मुच टेखेर बाई-बाई-वॉबई-वलसीवर नेक्स चाप्टर ओके ठीक एल वाई चालो होगी गया ठीक है ओके बाई बाई गयास ठीक है see you बंडे मिलेगे दोस्तों पाँच बजे करें बस पाँच बजे शार्प बाई बाई मंडे के दिन हम लोग शाहिद से करेंगे capital structure mostly let's see thank you guys take care bye bye